दोस्तों मानो इतिहास के आश्चरी चकित कर देने वाले और चोकाने वाले किस्सों से भरबूर ये किताब इंटरनेशनल बेस्ट सेलर है तीस से अधिक भासाओं में ट्रांसलेस्ट हो चुकी सेपियन्स को पूरी दुनिया में जितना सरहाया गया है उससे कहीं अधिक पढ़ा गया है येरुशलम के हिब्रू विश्विध्याले में फॉफेसर डॉक्टर यूवल नोहा हरारी ने किस्सा गोई और पाठको के मरुरंजन का पूरा धियान रखा है इस किताब को पढ़कर ही आप जान पाएंगे कि बिल गेट्स सहित पूरी दुनिया आखिर इसकी दिवानी क्यों हुई जा रही है और क्यों फॉरेंड मेडिया इसे सदी की सबसे भीतरिन किताब मान रहा है सेपियन इनसानी इतिहास का विस्चरत विवरन है कोई गुरंत नहीं है लेकिन परमानी दस्तावेज है आप इसे और इसमें लिखे तथ्यों को नकार नहीं सकते हाला कि मान विथिहास को हम सब ने अपने स्कूल कॉर्स में जितना पढ़ा है उससे कहीं आगे का ग्यान इस किताब में है जोने सिर्फ तश्वीरों, तत्यों और तरकों से परमानीते बलकि आसान उधारनों के साथ समझने भी में मदद करती है सेपियन्स को पढ़ने के दोरान आपको महसूस होगा कि आप वास्तविक में क्या है क्यों है और यहां तक पहुँचने में किन-किन प्रस्तितियों से गुजरना पड़ा ये ठीक वैसा ही है जैसे आप जमीन में एक बीजबोएं और उसे अपने सामने पाएं पोदा फिर पेड़ बनते देखें सेपियंस में डॉक्टर यूयोल नोहा हरारी ने जीव विग्यान मानो शास्तर जीवासम विग्यान और अर्थ शास्तर के गहन ग्यान के आधार पर इस रहस्यों को कोजा है कि इतिहास के परवान अकिरकार कैसे हमारे मानो समाज हमारे चारो और के प्राणियों और बोधों को आकार दिया है यही नहीं इसने हमारे वैक्तितू को भी कैसे प्रभावित किया है यह भी सेपियंस के जरिये समझा जा सकता है दोस्तों अब बात आती है कि ये किताब आप क्यों पढ़े करीब एक लाक साल पहले धर्दी पर मानों की कम से कम छे परजातिया बस्ती थी लेकिन आज सिर्फ हम हैं होमो सेपियन्स परभुत्व की इस जंग में आखिर हमारी परजाती ने कैसे जीत हासिल गी हमारे भोजन, खोजी, पूरवज, शहरों और सामराज्यों की अस्थापना के लिए क्यों एक जुक्त हुए कैसे हम इश्वर, रास्ट्रों और मानो दिकारों में विस्वास करने लगे कैसे हम दोलत, किताबों और कानूनों में भरोसा करने लगे और कैसे हम नोकरशाही, समे सारनी और भोगताबाद के गुलाम बन गए आने वाले हजार वरसों में हमारी दुनिया कैसी होगी इस किताब में इनी रोचक सवालों के जवाब समाईत है अगर आप ये जानना चाहते हैं कि क्यों हम इस किताब को पढ़ें तो आपको एक बार खुद समझना होगा कि हम क्या है अगर आप मानो हितियास को जानने और समझने की वज़ाए सिर्फ नई हिंदी की उलजाने वाली प्रेम कहानियों के शोकीन है या फिर कवीता, नजम और बायोग्राफिक के आदी हो तो सेपियन्स आपके लिए नहीं है दोस्तो सेपियन्स में अनुवादक मदद सोनी का काम बहतरीन है पुरी किताब के किसी भी पनने को पढ़कर ये नहीं लगता कि अनुवाद है इसके लिए वे बधाई के पातर भी है दोस्तो इस किताब का पूरा क्रेडिट मंजूल पब्लिकेशन्स को जाता है ठीक है और मैं ये कहना चाहूंगा कि अगर आपको ये किताब ओडियो में चाहिए तो आप मुझे कम्मेंट करके बताए तो मैं आपको ये किताब पूरी ओडियो में एवलेवल करवा दोगा ओके दोस्तो